यदि आप किसी कुंवारी लड़की या शादीशुदा महिला को अपने वश में करना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो पूरा देखिएगा। ये स्त्री भी कर सकती है, पुरुष भी कर सकता है। ये इतना पावरफुल वशीकरण टोटका है कि इसे करने के कुछ पल के भीतर में ही असर दिखा देता है। यह पुरानों से चला आ रहा है और इसका प्रयोग बहुत सारे लोगों ने किया है और बहुत ही शीघ्र यह शक्तिशाली स्त्री और पुरुष वशीकरण टोटका है। लवंग का प्रयोग जादू टोना मंत्र में किया जाता है। इसका महत्व बहुत ही पावरफुल होता है। इसके साथ में अगर किसी का वशीकरण कर दिया जाता है तो हमेशा हमेशा के लिए वशीकरण हो जाता है। उसके लिए जान भी देने के लिए तैयार हो जाता है। ये इतना पावरफुल वशीकरण टोटका है। अगर आप किसी लड़की से प्यार करते हैं लेकिन वो लड़की आपको भाव नहीं देती है तो इसका प्रयोग कीजिएगा, वो लड़की पल भर में ही आपके वश में हो जाएगी, आपके प्यार की दीवानी हो जाएगी। अगर कोई स्त्री है अपने पति को वश में करना चाहती है तो इसका प्रयोग कर सकती है। या कोई पुरुष है अपनी पत्नी को वश में करना चाहता है, सास ससुर को वश में करना चाहता है तो इसका प्रयोग कर सकता है। कोई भी लड़का है किसी लड़की को अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहता है तो आज का ये वीडियो पूरा ध्यान से देखिए, क्योंकि ये बहुत ही पावरफुल वशीकरण टोटका है और आज तक किसी ने भी आपको नहीं बतलाया होगा। ये इतना पावरफुल वशीकरण टोटका है कि एक बार कर देते हैं तो हमेशा हमेशा के लिए हो जाता है। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। सबसे पहले आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। आपको दो लवंग लेना है। दो लवंग लेने के बाद में क्या करना है, इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। आपको बृहस्पतिवार के दिन या शुक्रवार के दिन, किसी भी दिन आपको करना क्या है, दो लवंग लेना है। दो लवंग आपको लेना है और यह टोटका करना है रात्रि के सात बजे से लेकर बारह बजे के बीच में, ठीक है। और दिन में कर रहे हैं तो आपको दस बजे से लेकर एक बजे के बीच में करना है और पूर्व दिशा की ओर घूम करके करना है। आपको दो लवंग लेना है। दोनों लवंग को लेने के बाद में आप अपने मुख मुख में इसमें रखना है, ठीक है ना, अपने जीभ में, ठीक है। आप अपने मुंह में रखिए इसको, जीभ को निकाल लीजिए हल्का सा थोड़ी सी मात्रा में, और जीभ पे इस दोनों लवंग को रखना है। और ध्यान रहे दोनों लवंग का जो फूल वाला जो भाग है बाहर की तरफ होना चाहिए, ठीक है। दोनों को अपने जीभ पे रख लेना है, ठीक है। जीभ पे रखने के बाद में आपको करना क्या है, जिस लड़की को आप अपने वश में करना चाहते हैं या कोई स्त्री है जिस पुरुष को अपने वश में करना चाहती है, उसका नाम इस मंत्र के साथ लेकर 21 बार बोल देंगे। जैसे ही इसको 21 बार बोल देंगे, उसके बाद में मैं जिस तरह से बताऊंगा इसको वहाँ पे रख देना है। उसके बाद में कुछ ही पलों में आपको एहसास हो जाएगा, ये असर दिखा देगा कि वो लड़की हो या लड़का हो, आपके प्यार में एकदम दीवानी हो गई है। मंत्र इस प्रकार से है, ध्यान से सुनिएगा। ओम ह्रीं श्रीं वायु शून्य अमुक मम वशम झटिति झटिति स्वाहा। आपको इस मंत्र में अमुक के जगह पे उस लड़की का नाम लेना है जिसको आप अपने वश में करना चाहते हैं, ठीक है। उसके बाद में इस मंत्र को 21 बार जैसे ही पढ़ लीजिएगा। उसके बाद में मुख से, अपने जीभ से इस दोनों लवों को निकालना है, हटाना है। उसके बाद में इसको करना क्या है, जिस भी लड़की का नाम लिए है अपने वश में करने के लिए उसके छप्पर पे फेंक देना है। किसी भी तरह से, छत हो तो छत पे फेंक देना है, छप्पर हो तो छप्पर पर, किसी भी तरह से फेंक देना है। ध्यान रहे कि फेंकते समय कोई देखे नहीं। जैसे ही फेंक दीजिएगा वो कुछ ही घंटों के भीतर में असर दिखाना स्टार्ट हो जाएगा। वो लड़की का मन में आपके लिए प्यार जगना शुरू हो जाएगा, एकदम आपके लिए बेचैन हो जाएगी, आपसे मिलने के लिए बेचैन हो जाएगी। मैं आपसे विनती करूंगा कि इसका प्रयोग स्वार्थ के लिए नहीं कीजिएगा। यह बहुत ही पावरफुल वशीकरण टोटका है, सोच समझ से कीजिएगा। अगर किसी से सच्चा प्यार करते हैं तभी इसका प्रयोग कीजिएगा, नहीं तो इसका प्रयोग नहीं कीजिएगा, क्योंकि खतरनाक पावरफुल वशीकरण टोटका है। स्त्री या पुरुष को आपके प्यार में एकदम पागल कर देता है, ठीक है।